नमस्ते दोस्तों, आज का डेट है 1 नवंबर 2023 और अभी हम डिस्कस करेंगे the Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हिंदी में। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं एक वर्ल्ड लोकेशन है जो कनाडा, आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्योंकि कनाडा गवर्नमेंट ने Chinese messaging app WeChat और रशियन प्लेटफॉर्म कास्पेरस्काई, ये कुछ ऐप को खास के गवर्नमेंट स्मार्टफोन्स के लिए बंद कर दी गई। ठीक है, याद रखिएगा गवर्नमेंट स्मार्टफोन्स के लिए ये सारे चाइनीज ऐप और रशियन जो ऐप है इसे बंद कर दिया गया है। इसी कारण आज कनाडा न्यूज में था, जिसका हम लोग आज लोकेशन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो कनाडा की कुछ मुख्य बातें हैं, जैसे कनाडा के पश्चिम में पैसिफिक सी है, प्रशांत महासागर, और इसके पूरब में अटलांटिक महासागर है। ठीक है, और इसके उत्तर में आर्कटिक महासागर है। तो ये तीनों चीजें याद रखिएगा और बाकी चीजें हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। ये एक डेवलप्ड कंट्री है और इसकी बहुत अच्छी रैंकिंग है, चाहे वो मानव विकास सूचकांक हो, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स हो, या फिर और भी जो वैश्विक स्तर पे इंडेक्स आते हैं उसमें बहुत ही अच्छा इसका रैंकिंग होता है। ठीक है, और यहाँ पे जो है वो 6 टाइम जोन होते हैं, ये याद रखिए कनाडा के लिए कि 6 टाइम जोन होते हैं। हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे कौन कौन से टाइम जोन है। ठीक है, और उसके बाद अगला आर्टिकल जो है वो एप्पल साइबर हमले की चेतावनी। लगातार जो हमारे विपक्षी पार्टीज के नेता हैं उनके एप्पल के फोन में लगातार अलर्ट का मैसेज आ रहा है। ठीक है, और ऐसा आरोप लगाया जा रहा है विपक्ष सरकार द्वारा कि कहीं ना कहीं ये सत्तारूढ़ पार्टी का चाल है। ठीक है, और इसमें एप्पल के द्वारा सफाई दी गई है कि इस प्रकार का जो अलर्ट आ रहा है, अलर्ट का मैसेज आ रहा है, इसमें ये कहीं ना कहीं कहा जाता है स्टेट स्पॉन्सर्ड अलर्ट या अटैक। ठीक है, इसको हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। और इसमें मेनली कहा जाता है कि ये जो होता है बहुत अच्छे तरीके से वित्त पोषित होता है, फंडेड होता है, मतलब कि ये प्री प्लान्ड होता है। ठीक है, इसको हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। और क्यों उन्हीं लोगों को टारगेट किया जाता है जिसका पद, ठीक है, या फिर धन के लालच में, जिसके पास ज्यादा धन है या फिर बहुत ऊंचे पद पे है, उसी को टारगेट किया जा रहा है। ये लगभग 150 देशों में अभी तक एप्पल द्वारा अलर्ट का मैसेज भेजा गया है। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है, आज वर्चुअली प्रधानमंत्री मोदी और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना द्वारा अखौरा और अगरतला रेल लिंक का उद्घाटन किया जा रहा है। आज ही के दिन वहां पे उद्घाटन होगा। ये मुश्किल से 12 किलोमीटर का, 12.24 किलोमीटर का एक रेलवे लिंक बनाया गया है। ठीक है, जिसमें 6.78 किलोमीटर जो है वो बांग्लादेश में है और 5.46 किलोमीटर जो है वो भारत में है। और इसको दोहरे गेज मतलब कि डबल लेन बनाया गया है, तो इससे कनेक्टिविटी भी बढ़ेगी। और जो हमारा कहीं भी अगर अगरतला जाना होता था वो गुवाहाटी से घूम कर जाना पड़ता था, अभी वर्तमान में यहाँ पे डिस्टेंस भी कम हो जाएगा। तो इसको भी हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। उसके बाद अगला आर्टिकल है सेफ्टी फर्स्ट।
Railway must upgrade its signalling and telecommunication network. अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश और उड़ीसा दो जगह भयानक एक्सीडेंट्स हुए हैं। एक जगह 38 लोगों की मृत्यु हुई, एक जगह 275 लोगों की मृत्यु हो गई। तो इसी पे कहा जा रहा है राइटर के द्वारा कि इसे अपने सिग्नल सिस्टम को इम्प्रूव करने की आवश्यकता है, टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करने की आवश्यकता है। जो भारत सरकार ने कवच को लॉन्च किया है, जिसके साथ ऑटोमेटिकली ट्रेन रुक जाएगा जब कोई खतरा दिखेगा या फिर कोई दूसरा ट्रेन अगर सेम पटरी पे चलता है तो कवच एक्टिवेट हो जाएगा। फिर भी ये जो दो एक्सीडेंट हुए हैं वहां पे किसी भी ट्रेन में ये सुविधा उपलब्ध नहीं थी, तो इसे भी ज़्यादा बेहतर तरीके से लागू करने की आवश्यकता है। उस अगला आर्टिकल है नैतिकता, संसदीय आचरण और भारतीय सांसद। यहाँ पे भारतीय सांसद की बात की जा रही है, जो है महुआ मोइत्रा ने संसदीय नियमों को संभावित कानून तोड़ने के साथ मिलाकर, मतलब कि एक सवाल पूछने के लिए एक बिजनेसमैन से कुछ पैसे की मांग की थी, ये कहीं ना कहीं कदाचार को प्रदर्शित करता है। तो ये संसदीय संगीन आरोप के रूप में आता है जहां पे नैतिकता का उल्लंघन हुआ है। तो इसके लिए इथिकल कमेटी ने इस पे जांच बैठाई है, ठीक है, लोकसभा एथिकल कमेटी 31 अक्टूबर को। तो इसको हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे और ये आज एडिटोरियल में है the Hindu के। उसके बाद जो अगला आर्टिकल है NMC to launch one nation one registration platform for unified info on doctors, मतलब कि डॉक्टरों के बारे में एकीकृत जानकारी के लिए एक राष्ट्र एक पंजीकरण मंच लागू करने की बात की गई, एक आईडी बनाने की बात की गई है, जिससे कि जो भी डॉक्टर लाइसेंस लेते हैं उन्हें सुविधा हो सके और जो बाहरी लोग हैं उसके प्रति जानकारी प्राप्त कर सके एक सेम प्लेटफॉर्म पे। उसके बाद रेटिंग की भी सुविधा की जाएगी जिससे कि शिक्षा की गुणवत्ता में भी इंप्रूवमेंट हो। अब देख लेते हैं विस्तार से। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे वर्ल्ड लोकेशन जो है कनाडा। तो कनाडा जो है उत्तरी अमेरिका का एक देश है जिसमें 10 प्रांत और 3 केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, 10 स्टेट है और 3 यूटी है। यह महाद्वीप के उत्तरी भाग में स्थित है जो अटलांटिक से प्रशांत महासागर तक और उत्तर में आर्कटिक महासागर तक फैला हुआ है। तो याद रखिएगा जो कनाडा के उत्तर में है वो आर्कटिक है और इसके वेस्ट में है पैसिफिक, उसके बाद इसके ईस्ट में है जो अटलांटिक, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद इसके साउथ में यूएसए है। उसके बाद कनाडा जो है कुल क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा देश है, याद रखिएगा विश्व का दूसरा देश है और भूमि क्षेत्रफल की दृष्टि से द्वितीय सबसे बड़ा देश है। ये दोनों ही दृष्टि से द्वितीय सबसे बड़ा देश है और इसकी संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा विश्व की सबसे बड़ी भू सीमा है, ठीक है, सबसे बड़ी भू सीमा है। उसके बाद कनाडा एक विकसित देश है, इसकी प्रति व्यक्ति आय जो है वो विश्व स्तर पर 10वें स्थान पर है और इसका जो HDI index है, मतलब कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, इसकी रैंकिंग 9वीं है। इसकी सरकार जो है पारदर्शिता, नागरिक स्वतंत्रता, जीवन, आर्थिक स्वतंत्रता, शिक्षा गुणवत्ता के अंतर्राष्ट्रीय माप में ऊंचे रैंकिंग प्राप्त किए हुए। कनाडा जो है वो राष्ट्र के राष्ट्रमंडल का भी सदस्य है। उसके बाद इसमें कुछ और महत्वपूर्ण बातें, जैसे यहाँ पे 6 टाइम जोन है। कौन कौन से टाइम जोन है, तो अगर हम लोग वेस्ट टू ईस्ट जाते हैं, जैसे पैसिफिक टाइम हो गया, माउंटेन टाइम हो गया, सेंट्रल टाइम हो गया, ईस्टर्न टाइम हो गया, अटलांटिक टाइम हो गया और न्यू फाउंडलैंड टाइम हो गया। तो इस तरह की ये 6 टाइम जोन में विभक्त है कनाडा में। अब इसको हम लोग एक बार मैप में देख लेते हैं। जैसे ये कनाडा का मैप है और इसका सबसे पहले कैपिटल देख लेते हैं जो है ओटावा, यहाँ पे है, ठीक है, एकदम यूएसए के पास है। और यहाँ पे कुछ और महत्वपूर्ण चीजें हैं, यहाँ पे डिनोट किया गया है। देखिए कैपिटल जो है इसमें इस तरह का सारी चीजें डिनोट किया गया है और ये इंटरनेशनल बाउंड्री है। यहाँ पे नॉर्थ में देख सकते हैं आर्कटिक ओशन है, इसके वेस्ट में पैसिफिक ओशन है और इसके ईस्ट में अटलांटिक ओशन है। यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है लेक, ये पांचों लेक बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे याद रखेगा। जैसे लेक सुपीरियर हो गया, लेक मिचिगन हो गया, लेक हुरॉन हो गया, लेक इरी हो गया, लेक एंटेरियो हो गया। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। उसके बाद ये सारे विभक्त किए हुए 10 स्टेट और 3 यूटी, ठीक है। यहाँ पे और जैसे बफिन बे है, उसके बाद डेविस स्ट्रीट है, लेब्राडोर सी है। लेब्राडोर सी ठंडी जलधारा है या फिर गर्म जलधारा है, प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। और इस साइड जो है अलास्का है जो यूएसए का पार्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। यहाँ पे बेरिंग स्ट्रेट है, उसके बाद रूस है। ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी जिसे हमें ध्यान रखनी है। जैसे हडसन बे है, इसे भी याद रखिएगा, ये कहाँ है, कम से कम इतना भी याद रख पाए कि ये कहाँ है, किस देश में है, ठीक है। ब्योफोर्ट सी, यहाँ पे इसे भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है हमारा नैतिकता, संसदीय आचरण और भारतीय सांसद, ethics, parliamentary conduct and the Indian MP, member of parliament. तो इसमें राइटर कहते हैं मुख्य बिंदु क्या है इस आर्टिकल में, तो लोकसभा आचार संहिता इस बात की जांच कर रही है कि क्या ये महुआ मोइत्रा है जिसपे समन जारी किया है पीईसी के द्वारा, ठीक है, पार्लियामेंट्री एथिक्स कमेटी के द्वारा। इसमें कहा गया है कि संसदीय नियमों को संभावित कानून तोड़ने के साथ मिलाकर सवाल पूछने के लिए पैसे लिए गए थे, ठीक है। तो यही मुख्य मुद्दा है जो पार्लियामेंट का उल्लंघन करता है। Miss Moitra had received money from a businessman for putting question up in parliament with a view to promoting the person's business interest, ठीक है। इसी कारण ये पैसे की डिमांड की गई और यही मुख्य मुद्दा है। उसके बाद अनैतिक आचरण, complaint to the ethics committee for examination and a report. तो इसमें स्पष्ट किया गया है कि अनैतिक आचरण की स्पष्ट परिभाषा के बिना यह संसदीय मानदंडों और कानूनी मुद्दों को संतुलित करने की चुनौती को दर्शाता है। यह मामला जो है वो सांसदों के बीच कदाचार के आरोप से निपटने की जटिल प्रक्रिया पर प्रकाश डालता है। सांसद जो हैं वो विशेषाधिकार का ज़्यादा फायदा उठाते हैं, उन पर आरोप लगाने के लिए जटिल प्रक्रिया का सामना करना पड़ता है, इसलिए सांसद मनमाने कार्य करते हैं। ठीक है, जैसा इन्होंने अभी किया है। आगे देखते हैं इस आर्टिकल का मुख्य भाव क्या है। तो तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा को संसद में प्रश्न पूछने के लिए पैसे लेने के आरोप में लोकसभा आचार समिति की कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। उसके बाद संसदीय कार्यों के लिए धन स्वीकार करना विशेषाधिकार का उल्लंघन है और संसद की अवमानना भी मानी जाती है। पिछले उदाहरणों में प्रश्न पूछने के लिए पैसे लेने के दोषी पाए गए सांसदों को निष्कासित करना भी शामिल किया गया, जो ऐसे आरोपों की गंभीरता को दर्शाता है। पहले भी अगर ऐसा कोई एमपी पैसे की डिमांड किया है कोई सवाल करने के लिए तो उसे भी निष्कासित किया गया है। ठीक है, आगे कहा जाता है इसके पीछे चुनौतियां क्या क्या है और चैलेंजेस क्या क्या है और चिंताएं क्या क्या है। तो चुनौतियां जो है वो अनैतिक आचरण के लिए स्पष्ट परिभाषाओं का अभाव जो है वो सांसदों के कार्यों के मूल्यांकन को आचार समिति के विवेक पर निर्भर करता है। तो यहाँ पे समस्या ये है कि आचार समिति का जो विवेक होता है, कंसाइंस होता है, उस पर निर्भर करता है कि कोई भी सांसद के कार्य का मूल्यांकन वो अच्छा कार्य है या बुरा कार्य है। इसका कोई परिभाषा नहीं किया गया है अनैतिक आचरण का संसदीय कार्यवाही में। उसके बाद अनैतिक आचरण शब्द जो है अपरिभाषित है और निर्णय जो है समिति के निर्णय पर ही निर्भर करता है। कदाचार, विशेषाधिकार के दुरुपयोग और व्यक्तिगत अविवेक के मामले पर आचार समिति के दायरे में आता है। चिंताएं क्या क्या है, तो आचार समिति जो है वो सांसदों द्वारा व्यक्तिगत कदाचार से लेकर आधिकारिक विशेषाधिकारों को दुरुपयोग तक नैतिक चूक के मामलों की जांच करता है। तो ये आचार समिति के क्षेत्राधिकार में आता है कि सांसदों का व्यक्तिगत कदाचार या फिर आधिकारिक कदाचार, दोनों की जांच उसी के द्वारा की जाती है। उसके बाद संसदीय कार्य के लिए अवैध परितोषण स्वीकार करने के कानूनी निहितार्थों में संसदीय कार्यवाही से अलग आपराधिक जांच शामिल हो सकती है। ठीक है, उसके बाद संसदीय समितियों द्वारा जांच का जो दायरा है वो न्यायिक जांच से भिन्न है और साक्ष्य का मूल्यांकन संभावनाओं की प्रबलता पर आधारित होता है। उसके बाद आगे कहा जाता है कि विश्लेषण क्या है इसमें। पिछले मामलों में सांसदों को अनैतिक आचरण का दोषी पाया जाना भी शामिल है, जैसे कि आधिकारिक दौरे, ऑफिशियल्स के दौरे पर भी जो नेता लोग होते हैं, सांसद लोग होते हैं, वो साथियों को झूठे बहाने से लाते हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं अनैतिक आचरण को प्रदर्शित करता है। उसके बाद पासपोर्ट अधिनियम जैसे कानूनों का उल्लंघन करने वाले कदाचार के गंभीर मामलों को अक्सर विशेषाधिकार समिति या विशेष समितियों द्वारा निपटाया जाता है, न कि आचार समिति द्वारा। तो ये कुछ विश्लेषण है। जांच के तरीकों में लिखित दस्तावेज, मौखिक गवाही, विशेषज्ञ बयानों की जांच शामिल है और निष्कर्ष जो है वो सामान्य ज्ञान दृष्टिकोण पर आधारित होता है। महत्वपूर्ण विवरण क्या है, तो सांसदों के अनैतिक आचरण से संबंधित शिकायतों की जांच करने और कार्रवाई की सिफारिश करने के लिए 2000 में यहाँ पे आचरण समिति का गठन किया गया था। ठीक है, याद रखिएगा आचार समिति की गठन की गई थी। उसके बाद संसदीय कार्यों के लिए धन स्वीकार करने जैसे कदाचार के कारण निष्कासन का सामना करने वाले सांसदों को अभी भी भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत आपराधिक आरोपों का सामना करना पड़ सकता है। ठीक है, तो यही कारण है कि यहाँ पे ये मुद्दा बहुत ही संगीन है। ठीक है, कि किसी व्यक्ति के संसद में होने के बावजूद वे पैसे की मांग करते हैं किसी क्वेश्चन को पूछने के लिए। ठीक है, आगे का वे फॉरवर्ड क्या है, तो कैसे हमारा जो संसद का गरिमा बचा रहेगा, तो विशेषाधिकार का हनन और सदन की अवमानना है उससे बचना होगा। अनैतिक आचरण, नैतिक चूक और विशेषाधिकार का जो दुरुपयोग हो रहा है उसे रोकना होगा। विशेषाधिकार समिति, विशेष समितियां और आचार समिति को कड़े रूप से जांच करने की कार्रवाई करनी होगी। संविधान का अनुच्छेद 105 सांसदों को अपने सूचना स्रोतों का खुलासा किए बिना बोलने की स्वतंत्रता देता है, जिससे कुछ सीमितता की आवश्यकता है। तो आगे कहा जाता है, आगे का रास्ता यही है कि सांसदों के आचरण की जांच में आचार समिति की भूमिका के लिए संसदीय अनुशासन और कानूनी विचारों के बीच संतुलन की आवश्यकता है। उसके बाद अनैतिक आचरण को परिभाषित करने में स्पष्टता और प्रश्नों को ऑनलाइन प्रस्तुत करने के दिशा निर्देश जो है वो पारदर्शिता को बढ़ा सकता है। तो ये वे फॉरवर्ड है, आगे का रास्ता के लिए बताया जा रहा है कुछ पॉइंट। सांसदों के खिलाफ गंभीर आरोप से निपटने में संसदीय अनुशासन और आपराधिक जांच के बीच अंतर को पहचानना भी आवश्यक है। ठीक है, तो ये थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था ये, आज एडिटोरियल में था the Hindu के। ठीक है, इससे आप समझ सकते हैं कि कैसे सांसद लोग जो होते हैं वो इतना बड़ा पद पे, इतना गरिमापूर्ण पद पे होते हुए भी इस तरह के घृणित कृत्य में शामिल होते हैं। मतलब कि किसी भी बिजनेसमैन अगर कोई भी प्रश्न को उठाने के लिए बोलता है तो अपने इंटरेस्ट में वे पैसे की भी मांग कर लेते हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। अगला आर्टिकल जो है हमारा, एप्पल साइबर अलर्ट की चेतावनी, विपक्ष ने सरकार को घेरा। मतलब कि जो अभी लगातार एप्पल के फोन में अलर्ट का मैसेज आ रहा है, खास के कुछ चुनिंदा ऑफिसरों के लिए, खास के कुछ चुनिंदा मिनिस्टर्स का जो अपोजिशन पार्टी से संबंधित रहे, अभी उसका हम लोग लिस्ट भी देखेंगे। तो अपोजिशन पार्टी के द्वारा कहा जा रहा है ये कहीं ना कहीं जो रूलिंग पार्टी है उसकी चाल है। ठीक है, लेकिन हम लोग पहले इसके फैक्ट्स को समझ लेते हैं कि एप्पल साइबर अटैक का मुख्य कारण क्या है। ठीक है, तो इसको हम लोग देखते हैं। जैसे कि इस तरह के मैसेज लगातार आ रहे हैं, खास के जो प्रमुख पदों पे हैं या फिर अपोजिशन पार्टी में अच्छे पदों पे हैं। तो कई विपक्षी नेताओं को प्राप्त एप्पल का राज्य प्रायोजित हमलावर अलर्ट क्या है, जैसे कि यहाँ पे अलर्ट देख रहे हैं, स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर में भी टारगेटिंग your iPhone, इस तरह के मैसेज आ रहे हैं। तो एप्पल की धमकी सूचनाएं उन उपयोगकर्ताओं को सचेत करने और मदद करने का एक तरीका है जिन्हें राज्य प्रायोजित हमलावरों द्वारा लक्षित किया गया है। हो सकता है यहाँ बताया गया है कि वे कैसे काम करते हैं और क्या एक एप्पल उपयोगकर्ता को ऐसे अलर्ट को गंभीरता से लेना चाहिए। ठीक है, तो आगे कहा जाता है कई शीर्ष विपक्षी नेताओं और कुछ पत्रकारों ने एप्पल से जो स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर्स हैं के बारे में एक अधिसूचना प्राप्त करने की सूचना दी गई, जो दूर से उसके मतलब कि रिमोट द्वारा एक्सेस कर लेते हैं, उसके आईफोन से समझौता करने मतलब कि दूसरे के आईफोन को एक्सेस करने में सक्षम हो जाते हैं हैकर्स और उनसे जरूरी इंफॉर्मेशन निकालकर वो फिरौती की भी मांग कर सकते हैं। आगे कहा जाता है, अधिसूचना में कहा गया है कि हमलावर अटैकर जो हैं वो संभवतः व्यक्तियों को इस वजह से निशाना बनाते हैं वे कौन है, ठीक है, उस व्यक्ति के बारे में जानते हैं ऑलरेडी, वो क्या करते हैं, और उन्हें सलाह दी गई है कि वे अपने आईफोन पर लॉकडाउन मोड, ठीक है, जिन व्यक्तियों को ऐसा मैसेज आता है उन्हें एप्पल द्वारा कहा गया है कि वे अपने लॉकडाउन मोड को ऑन कर लें, तो सुविधा को सक्रिय करके खुद को सुरक्षित बनाएं, ठीक है। आगे कहा जाता है एप्पल ये सूचनाएं जो है वो 2021 के अंत से भेज रहा है, मतलब कि इस तरह का जो अलर्ट मैसेज है एप्पल के द्वारा 2021 के अंत से ही भेजा जा रहा है, जब भी उसे संदेह होता है कि कोई गतिविधि जो है स्टेट स्पॉन्सर्ड हैकर मतलब कि राज्य प्रायोजित हमले से मिलती जुलती है। इसने अब तक 150 देशों में व्यक्तियों को इस तरह का अलर्ट मैसेज भेजा है, ठीक है। आगे कहा जाता है ये राज्य प्रायोजित हमलावर हैं कौन, स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर हैं कौन, जिसका उल्लेख एप्पल कर रहा है। तो आरोप के बाद एप्पल ने मंगलवार को एक बयान में कहा कि खतरे की सूचनाओं का श्रेय किसी विशिष्ट राज्य प्रायोजित हमलावर को नहीं जाता, मतलब कि ये किसी विशिष्ट राज्य प्रायोजित हमलावर को नहीं जाता है। पहले जारी एक नोट में तकनीकी दिग्गज ने कहा था कि जो स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर होते हैं वो बहुत अच्छी तरह से वित्तपोषित होते हैं और परिष्कृत होते हैं, बहुत ही स्किल्ड होते हैं और उनके हमले जो समय के साथ विकसित होते हैं, मतलब कि लगातार जो अपग्रेड करते हैं हम फोन, वे भी अपने तरीके जो हैं वो लगातार अपग्रेड करते रहते हैं। ऐसे हमलों पर पता लगाना खतरे खुफिया संकेतों पर निर्भर करता है जो अक्सर अपूर्ण और अपूर्ण गतिविधियों के रूप में होते हैं। यह संभव है कि कुछ एप्पल जो खतरों के सूचना अलर्ट की जो सूचनाएं आती हैं वे गलत अलार्म हो सकते हैं या कुछ हमलों का पता ही नहीं चलता है। मतलब कि ऐसा भी कहा जाता है राइटर के द्वारा कि बहुत से तो फॉल्स अलार्म होते हैं, तो ऐसा नहीं है, वो एक जागरूक करने के लिए एक अलर्ट मैसेज होता है। बहुत से लोगों को तो पता भी नहीं होता है। जैसे अभी वर्तमान में OTP का जो समस्या है लगातार, जैसे कि जो जागरूक लोग हैं वे तो जानते हैं, मान लीजिए कोई अनपढ़ लोग है या फिर किसान है या फिर कम पढ़ा लिखा है, वे स्मार्टफोन रखता है और उससे OTP के बारे में ज़्यादा सीरियसनेस नहीं है तो वो तो आसानी से दे देता है। तो यही मामला यहाँ पे है। एप्पल का तो काम है ये अलर्ट मैसेज भेजना जिससे कि आप सतर्क रहें अगर उसे ऐसा कोई संकेत मिलता है तो, ठीक है। तो सरकारों द्वारा समर्थित हमलावर जो हैं वो विशिष्ट व्यक्तियों और उनके उपकरणों के पीछे उनकी पहचान और गतिविधियों के आधार पर जाते हैं। तो यही क्लियर बात है कि उनकी पहचान और गतिविधियों के आधार पर ये स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर जो हैं वो जाते हैं। ऐसे हमले जो हैं नियमित साइबर अपराधियों द्वारा किए जाने वाले हमलों से बिल्कुल अलग है, ठीक है। यहाँ पे क्लियर कहा गया है कि ये साइबर हमलों से बिल्कुल अलग है।
जो आमतौर पर वित्तीय लाभ के लिए बड़ी संख्या में उपयोगकर्ताओं को निशाना बनाते हैं। तो यहाँ पे कहा जाता है कि ये आमतौर पर वित्तीय लाभ के लिए निशाना नहीं बनाते, ये उनकी पहचान और उनकी गतिविधियों पर नजर रखते हैं। तो इसलिए विपक्षी पार्टी जो है वो रूलिंग पार्टी पे आरोप लगा रही है। तो एप्पल के अनुसार स्टेट स्पॉन्सर्ड जो हमले होते हैं, राज्य प्रायोजित हमले अक्सर अल्पकालिक होते हैं, बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होते हैं और पता लगाने से बचने और मतलब कि उसे ट्रैक नहीं किया जा सके, इसलिए वे एकदम शॉर्ट टर्म के लिए ही एक्टिव होते हैं और उन कमजोरियों का फायदा उठाने के लिए डिजाइन किए जाते हैं जिसके बारे में जनता को जानकारी नहीं है। ठीक है, यह धमकी अधिसूचना क्या है जो एप्पल जारी करता है? अभी वर्तमान में जो ये अलर्ट मैसेज जारी करता है ये क्या है? तो एप्पल की धमकी सूचनाएं, ठीक है, अलर्ट मैसेज इसे ही कहा जाता है। धमकी मतलब अलर्ट, यहाँ पे धमकी उस तरह का धमकी नहीं है, ठीक है। तो अलर्ट मैसेज जो आता है वो उपयोगकर्ताओं को सचेत करने और मदद करने का एक तरीका है जिन्हें स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर द्वारा टारगेट किया जा रहा है। तो इन हमलों की जो प्रतिक्रिया के रूप में कंपनी ने एक ऐसा सिस्टम विकसित किया है जो कुछ पैटर्नों से मेल खोलने वाली गतिविधियों का पता लगा सकती है। जब किसी हमले का पता चलता है तो एक खतरे का अलर्ट का मैसेज भेज दिया जाता है। तो ईमेल और आई मैसेज द्वारा इन ईमेल पते मतलब ईमेल आईडी और फोन नंबर पर भेजी जाती है जो प्रभावित उपयोगकर्ताओं की एप्पल आईडी से जुड़े होते हैं। कुछ राजनेताओं और अन्य लोगों को जो अधिसूचना प्राप्त हुए हैं वह संभवतः इसी प्रणाली द्वारा, जैसे कि कोई व्यक्ति अगर किसी का ईमेल आईडी का छेड़छाड़ करना चाह रहा है या फिर किसी के आईपी एड्रेस का छेड़छाड़ करना चाह रहा है तो उसे इस तरह का संदिग्ध मैसेज लगता है एप्पल को, तो इसलिए वो अलर्ट मैसेज भेज देता है उस व्यक्ति को। तो पहले जारी किए गए अपने नोट में एप्पल ने कहा था कि हम इस बारे में जानकारी प्रदान करने में असमर्थ हैं। जब पहले इस पे जवाब मांगा गया था एप्पल के जो यूजर्स हैं उसके द्वारा, तो एप्पल ने कहा था मैं अभी इसके बारे में जानकारी नहीं रखता हूँ कि किस कारण से हमें खतरे की सूचना जारी करनी पड़ रही है। मतलब कि इससे पहले पता ही नहीं था कि जो अलर्ट मैसेज आ रहा है एप्पल यूजर्स का, उसे एप्पल कंपनी को पता ही नहीं था कैसे आ रहा है। लेकिन आगे जाकर इसने क्लियर किया है यहाँ पे जो ईमेल आईडी का और ईमेल और आई मैसेज की बात की गई है, ठीक है, क्योंकि इससे जो स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर हैं को भविष्य में पता लगाने से बचने के लिए अपने व्यवहार को अनुकूल करने में भी मदद मिल सकती है। आगे कहा जाता है किसी हमले का पता चलने पर एप्पल उपयोगकर्ताओं को क्या करने की सलाह है। तो यहाँ पे लिस्ट देख सकते हैं किन किन लोगों को इस तरह के अलर्ट मैसेज आए, जैसे शशि थरूर हैं, सभी कांग्रेस हैं, पवन खेर हो गए, सुप्रिया श्रीनाते हो गए, उसके बाद महुआ मोइत्रो हो गया जिस पे अभी आरोप लगा है। तो इस तरह के कुछ नेता हैं जिस पे इस तरह के अलर्ट मैसेज आए हैं, इसलिए इन्होंने रूलिंग पार्टी पे आरोप लगाया है। तो सूचनाओं के साथ कुछ अतिरिक्त कदम की सलाह दी गई है जो उपयोगकर्ताओं को अपने तो किस तरह से जो है जो कस्टमर्स हैं, कंज्यूमर्स हैं, जो खास के एप्पल के, उन्हें कैसे अपने आप को सुरक्षित रखना है उसका एप्पल द्वारा एक गाइडलाइन जारी किया गया है। ठीक है, जो उपकरणों की सुरक्षा और अपनी गोपनीयता की सुरक्षा के लिए उठाए जा सकते हैं। एप्पल द्वारा अनुशंसित कुछ सामान्य सुरक्षा युक्तियां जैसे नवीनतम जितने भी latest सॉफ्टवेयर अपडेट आए हैं उसे अपडेट करना जरूरी है। उसके बाद पासवर्ड जरूर सेट करके रखें। उसके बाद डबल लेयर दो कारक प्रमाणीकरण सक्षम करें और एप्पल आईडी के लिए एक मजबूत पासवर्ड का उपयोग करें। ठीक है, इस तरह के कुछ सुझाव दिए गए हैं एप्पल के द्वारा जिससे कि आप अपनी प्राइवेसी को सुरक्षित रख सकते हैं। इसमें यह भी सिफारिश की गई है कि उपयोगकर्ताओं को केवल ही ऐप जो है वो हमें एप्पल स्टोर से ही डाउनलोड करना चाहिए और भी बाहर से थर्ड पार्टी ऐप जो आते हैं उसे डाउनलोड नहीं करना चाहिए। और प्रत्येक ऑनलाइन खाते, जितने भी ऑनलाइन अकाउंट्स होते हैं उसके लिए अलग अलग पासवर्ड रखने की आवश्यकता है, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं, उनके पास 2-3 ईमेल आईडी होते हैं और वे अपने ईमेल आईडी में सेम ही पासवर्ड रखते हैं। उससे होता क्या है कि उनके ईमेल आईडी का एक्सेस तो नहीं कर पाता, अगर सेम पासवर्ड रखते हैं तो वो कहीं भी दूसरी जगह अगर एक भी जान गया पासवर्ड तो वो सारे ईमेल आईडी को एक्सेस कर सकता है। और अज्ञात स्रोत से जितने भी मैसेज किए हुए लिंक आते हैं या अटैचमेंट आते हैं उस पर क्लिक करने से बचे, चाहे आप 10 करोड़ जीत गए, 20 करोड़ जीत गए, इस तरह के जितने भी मैसेज आते हैं उस लिंक को आप लोग क्लिक नहीं करें। एप्पल का यह भी सुझाव दिया जाता है कि उपयोगकर्ता जो है वो लॉकडाउन मोड, खासकर जिन लोगों को इस तरह का मैसेज आया है, अलर्ट मैसेज आया है, उसको लॉकडाउन मोड को सक्रिय करने के लिए कहा गया है, जो विशेष रूप से इस तरह के दुर्लभ और परिष्कृत साइबर हमलों से बचने के लिए अपने नवीनतम सॉफ्टवेयर अपडेट में पेश की गई एक सुविधा है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, लॉकडाउन मोड को एक्टिव करने की बात की गई। तो लॉकडाउन मोड जो है वो वास्तव में क्या है और इसे कैसे चालू किया जाता है। जब आप लॉकडाउन मोड सक्रिय करते हैं तो आपका डिवाइस जो है वो उच्च सुरक्षा की स्थिति में प्रवेश करेगा, जहां कई सामान्य जो है कार्य प्रतिबंधित या अक्षम हो जाते हैं। उदाहरण के लिए आप जो अटैकर, साइबर अटैकर होते हैं या फिर स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर हैं, उसको आपकी व्यक्तिगत जानकारी तक पहुंचने से रोकने के लिए संदेशों में अटैचमेंट, लिंक या लिंक पूर्वानुमान भेजने या प्राप्त करने में सक्षम नहीं है। अभी देखते हैं हम लोग ट्रू कॉलर पे बहुत सी चीज़ों को हम स्पैम करके रखते हैं तो ऑलरेडी वो मैसेज शो ही नहीं होता है, पहले ही स्पैम को बॉक्स में चला जाता है। उसी तरह का ये भी दिया गया है लॉकडाउन मोड। तो लॉकडाउन मोड जो है वो केवल उन डिवाइसों पर उपलब्ध है जो iOS 16 या फिर उससे अपग्रेडेड वर्जन है, फिर iPad OS 16 या बाद का अपग्रेडेड वर्जन है, उसके बाद वॉच जो है OS 10, या फिर मैक OS Ventura या फिर जो अपग्रेड वर्जन है, तो इन तरह के अपग्रेड वर्जन पे ही इस तरह का लॉकडाउन मोड अवेलेबल है। एप्पल का कहना है कि ऐसे हमले जो हैं वो दुर्लभ हैं और केवल विशिष्ट व्यक्तियों, यहाँ पे हर एक बार यही कहा जाता है कि स्पेसिफिक पर्सन्स, केवल विशिष्ट व्यक्तियों को लक्षित किया जाता है। लेकिन अगर आपको कभी भी लगता है कि आपका डिवाइस या डेटा खतरे में है तो आप सेटिंग पर फिर प्राइवेसी और सिक्योरिटी सुरक्षा, फिर लॉकडाउन मोड पर जाकर इसे टॉगल करके लॉकडाउन मोड ऑन कर सकते हैं, एक्टिव कर सकते हैं। जिस किसी को भी एप्पल से खतरे की सूचना मिलती है उसे इसे गंभीरता से लेनी चाहिए। अपने डिवाइस और खाते को सुरक्षित करने के लिए एप्पल द्वारा सुझाए गए चरणों का पालन करना चाहिए। तो ये था एक इम्पोर्टेंट मुद्दा जो आजकल एप्पल में जो है लगातार स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर में भी टारगेटेड your iPhone का मैसेज आ रहा है, तो उससे सावधान हो जाएं और वे इस तरह का लॉकडाउन मोड ऑन करने का प्रयास करें। ठीक है, उसके बाद देखते हैं अगला आर्टिकल। तो अगला आर्टिकल जो है आज ही के दिन भारत और बांग्लादेश के बीच में एक रेलवे लिंक शुरू किया जा रहा है जो 12.24 किलोमीटर का है। ठीक है, तो इसको हम लोग विस्तार से देख लेते हैं। आज वर्चुअली प्रधानमंत्री मोदी और शेख हसीना द्वारा अखौरा और अगरतला, अखौरा जो है वो बांग्लादेश में है और अगरतला जो है वो इंडिया में है, तो अगरतला रेल लिंक का उद्घाटन किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मैप में ये 15 किलोमीटर नहीं है, 12.24 किलोमीटर है। ठीक है, तो यहाँ पे एक ऐतिहासिक कदम के रूप में बांग्लादेश और पूर्वोत्तर भारत लगभग 7.5 दशक मतलब कि 75 वर्ष अंतराल के बाद बुधवार को त्रिपुरा के माध्यम से रेल संपर्क फिर से स्थापित किया गया। अगरतला जो है वो त्रिपुरा में है। तो विदेश मंत्रालय ने कहा कि बहुप्रतीक्षित अखौरा अगरतला रेल लिंक का उद्घाटन सबसे पहले यहाँ मालगाड़ी ही चलाई जाएगी। बुधवार को सुबह 11 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उस बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना द्वारा किया जाएगा। तो इस रेल लिंक को बांग्लादेश के माध्यम से त्रिपुरा को कोलकाता से जोड़ने के पहले कदम के रूप में देखा जाता है। वर्तमान में जो है यहाँ पे क्लियर देख लीजिए, वर्तमान में अगर अगरतला जाना है तो उसके लिए जो ट्रेन है वो गुवाहाटी और जलपाईगुड़ी स्टेशनों के माध्यम से लंबे मार्ग से चलाया जाता है। तो यह लिंक कोलकाता से त्रिपुरा, दक्षिण असम और मिजोरम तक पहुंचने के लिए आवश्यक समय और दूरी को भी कम करने में सक्षम है। इससे लोगों के बीच, तो यहाँ पे पीपल टू पीपल याद रखेगा, P+P, people to people संबंध भी बेहतर होंगे। उसके बाद एग्रीकल्चर भी बेहतर होंगे, कृषि उत्पाद जैसे चाय, चीनी, उसके बाद निर्माण वस्तुओं, लोहा और इस्पात, ये भी आदान प्रदान किए जा सकते हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच। उपभोक्ता वस्तुओं में भारत बांग्लादेश व्यापार को बढ़ावा देने में भी मदद मिलेगी। आगे कहा जाता है अखौरा अगरतला जो है क्रॉस बॉर्डर रेल लिंक परियोजना, उसको भारत सरकार द्वारा बांग्लादेश को दी गई 392.52 करोड़ की अनुदान सहायता द्वारा समर्थित की गई है। ठीक है, ये देखिए पूरा का पूरा rail link on Indo Bangla border, यही रेल लिंक का पूरा का पूरा ब्लूप्रिंट है। जैसे देख सकते हैं ये रेल लिंक जो है 12.24 किलोमीटर का है, जिसमें बांग्लादेश में 6.78 किलोमीटर है और त्रिपुरा में 5.46 किलोमीटर दोहरी गेज लाइन है। तो तैयारी के तहत सोमवार को बांग्लादेश से एक मालगाड़ी ने दोनों स्टेशनों के बीच ट्रायल रन किया। बांग्लादेश के ब्राह्मणबरिया जिले में स्थित अखौरा जंक्शन चटगांव डिवीजन का हिस्सा है, तो याद रखिएगा ये चटगांव डिवीजन का हिस्सा है। और औपनिवेशिक युग के बाद से भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के साथ वाणिज्यिक और सांस्कृतिक संबंधों का एक समृद्ध इतिहास रहा है। ठीक है, आगे कहा जाता है 9वीं शताब्दी के अंत में जंक्शन के प्रारंभिक निर्माण के पीछे मुख्य चालकों में से एक था। तो यहाँ पे औपनिवेशिक काल जब था, जब ब्रिटिश का शासन था भारत में, तो यहाँ पे भी एक रेल लाइन बनाया गया था और मुख्यतः जो था वो असम के चाय उत्पादन की मांग की गई थी। आगे कहा जाता है 19वीं शताब्दी के अंत में जंक्शन के प्रारंभिक, जब 19वीं शताब्दी के अंत में जब यहाँ पे बनाया गया था जंक्शन, ठीक है, तो ये मुख्यतः बनाया गया था असम के चाय को एक जगह से दूसरे स्थान पर ले आने के लिए, ठीक है, जो चटगांव बंदरगाह से कनेक्शन चाहता था। इस परियोजना को 2010 में पुनर्जीवित किया गया था जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने सुश्री हसीना की नई दिल्ली यात्रा के दौरान कनेक्शन के पुनर्निर्माण के लिए समझौता हस्ताक्षर किया था। तो एक बार हम लोग इसको फिगर में भी देख लेते हैं। ये है अखौरा, ठीक है, और अखौरा से अगरतला, यहीं पे ये हमारा कॉरिडोर बनाया गया, एक रेड एक ब्लू, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पे दार्जिलिंग है और सिलीगुड़ी है। तो यहाँ से कोलकाता से डायरेक्ट कितना ज़्यादा शॉर्ट डिस्टेंस हो जाए। ऐसे यहाँ से जाना पड़ता था, कोलकाता से पहले सिलीगुड़ी जाते थे, उसके बाद गुवाहाटी जाते थे, इधर से घूमते हुए अगरतला जाया जाता था। अब कोलकाता से डायरेक्ट दो स्टेशन के बाद ही अगरतला पहुंचने में आसानी हो गई। तो जिससे क्या होगा कि आइजोल हो गया, उसके बाद मणिपुर हो गया, त्रिपुरा हो गया, तो ये सारे क्षेत्र पे विकास तेजी से हो सकेगा। अब देख लेते हैं अगला आर्टिकल। इसमें क्लियर कहा जाता है सेफ्टी फर्स्ट, सबसे पहले सुरक्षा। रेलवे को अपनी सिग्नलिंग और दूरसंचार नेटवर्क को अपग्रेड करना होगा। Railway must upgrade its signalling and telecommunications network. तो इसको भी हम लोग देख लेते हैं। इस फिगर में बहुत अच्छा कहा गया है, in stunt Indian railway run two train to each other. यहाँ पे एक कवच की बात की गई है। It was perform to test the new train collision protection system Kavach, which is automatically a stop train when detects another train on same line. मतलब क्लियर कहा गया ये कवच लॉन्च किया गया एक ऐसा प्रणाली है, सुरक्षा प्रणाली है जो सभी ट्रेनों में जल्द से जल्द अप्लाई करने की बात की गई। लेकिन अभी वर्तमान में आंध्र प्रदेश में जो एक्सीडेंट हुआ या फिर उड़ीसा में जो एक्सीडेंट हुआ, इन सभी ट्रेनों में कहीं पे भी कवच सिस्टम अप्लाई नहीं था, जिसके कारण सेम ट्रैक पे, रेलवे ट्रैक पे अगर दो ट्रेन आ जाती है तो खुद ब खुद वो ट्रेन रुक जाती है। लेकिन यहाँ पे कोलिजन हो गया, ठीक है, तो इसे जल्द से जल्द अच्छे तरीके से लागू करने की बात की जा रही है। आगे कहा जाता है आंध्र प्रदेश के विजयनगरम जिले में ट्रेन दुर्घटना जिसमें 13 लोगों की मौत हो गई और 38 लोग घायल हो गए, ने रेलवे सुरक्षा प्रणाली में अपर्याप्तता को फिर से उजागर कर दिया है।
तो यहाँ पे 2-3 एग्जाम्पल दिए गए हैं, अभी वर्तमान के ही आंध्र प्रदेश और उड़ीसा की बात की गई है। जैसे विशाखापत्तनम लाइन पर विशाखापत्तनम से 36 किलोमीटर दूर कंटाकापल्ली रेलवे स्टेशन पर विशाखापट्टनम पलासा पैसेंजर एक अस्थिर ट्रेन था, मतलब कि ये एक रुका हुआ ट्रेन था और विशाखापट्टनम रायगढ़ पैसेंजर से टकरा गई। ठीक है, यह दुर्घटना जो जून में उड़ीसा के बालासोर जिले में 3 ट्रेन की भीषण टक्कर के बीच हुआ, जिसमें कम से कम 275 लोगों की मृत्यु हो गई। तो ये दोनों एग्जाम्पल अभी हाल के हैं, ऐसे हमें सुधारने की आवश्यकता है, खासकर जब मामला हो सेम ट्रैक का। ठीक है, तो ये गलती पूर्णतः रेलवे के सुरक्षा प्रणाली पर डिपेंड करता है। तो दोनों दुर्घटनाओं में मानवीय त्रुटि एक सामान्य कारक हो सकती है। उड़ीसा में दुर्घटना का कारण जो था वो सिग्नलिंग हस्तक्षेप हो सकता है, जबकि विजयनगरम में सिग्नलिंग जंप कारण होने की संदेह है। दोनों दुर्घटनाओं में कवच स्वदेशी रूप से विकसित ट्रेन टक्कर बचाव प्रणाली, जो अभी हम लोग पिछले फिगर में देखे थे, दोनों ट्रेनों में उपलब्ध नहीं थी, इसी की बात की जा रही है। आगे कहा जाता है कि यह त्रासदी जो है, जो वर्तमान में भी दो जगह हुई, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में, वह सवाल उठाती है कि क्या भारतीय रेलवे के शीर्ष अधिकारी रेल सुरक्षा नियमों को लागू करने में विफल रह रहे हैं। यहाँ तक कि उड़ीसा दुर्घटना के मामले में भी लोगों को आश्वस्त करने के लिए सरकार द्वारा कोई सक्रिय और गहन अभियान नहीं चलाया गया। ऐसी कोई दुर्घटना नहीं होगी जो भारत की सबसे खराब दुर्घटनाओं में से एक है। ठीक है, तो रेलवे की क्लियर कहा जाता है कि ऐसा कोई भी अभियान नहीं चलाया गया रेलवे के लिए, जिससे कि लोग भी ज़्यादा आश्वस्त हो सकें रेलवे में सफर करने के लिए। तो रेलवे की कार्य प्रणाली को प्रभावित करने वाले गहरे और पुराने मुद्दे का विश्लेषण किया जाता है। तो ऐसा विचार होता है कि सिग्नलिंग और जो टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम है उसके उन्नयन अपडेशन के साथ साथ जो मानव संसाधन है, ह्यूमन रिसोर्स हैं, जो एम्प्लॉयज हैं, उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेनिंग की आवश्यकता है। तो यहाँ पे क्लियर कहा जाता है कि सिग्नल सिस्टम और टेलीकम्युनिकेशन के अपडेशन तो किया जा रहा है, लेकिन उसके साथ साथ मानव संसाधन विकास को महत्व नहीं दिया जा रहा है। ठीक है, उसके स्किल डेवलपमेंट, नए नए ट्रेनिंग्स की नज़रअंदाज किया जा रहा है। तो परिचालन सुरक्षा से संबंधित पदों के लिए अप्रैल 2022 से जून 2023 के बीच लगभग 1.12 लाख उम्मीदवारों के पैनल में शामिल होने के बाद भी, यहाँ पे क्लियर कहा जा रहा है कि 2022 अप्रैल 2022 से जून 2023 तक लगभग नए जो रिक्रूट हुए हैं वो 1.12 लाख उम्मीदवार रिक्रूट हुए हैं। फिर भी 1 जुलाई 2023 तक लगभग 53,180 पद जो थे अभी भी खाली हैं सिग्नलिंग से संबंधित। तो लगभग 11,100 स्तर की इंटरलॉकिंग जैसे उपाय किए गए हैं क्रॉसिंग गेट्स मानवीय त्रुटियों को कम करने के लिए।
मानवीय त्रुटियों को कम करने के लिए ट्रैक मशीनों द्वारा ट्रैक बिछाने की गतिविधियों का मशीनीकरण। उसके बाद मानवीय विफलता के कारण दुर्घटनाओं को कम करने के लिए 6427 स्टेशनों पर बिंदुओं और सिग्नलों, पॉइंट्स और सिग्नलों के केंद्रीकृत संचालन के साथ साथ जिससे विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग प्रणाली को ज़्यादा से ज़्यादा उपलब्ध कराया गया है। उसके बाद आगे कहा जाता है रेलवे प्रणाली के कामकाज, विशेषकर राष्ट्रीय रेल सुरक्षा कोष का कार्यान्वयन, जिससे कि सुरक्षा में सुधार के लिए महत्वपूर्ण सुरक्षा परिसंपत्तियों के प्रतिस्थापन, नवीनीकरण और उन्नयन के लिए किया जाएगा। लेकिन जब लोगों की जान चली जाती है तो ये सारे जो इनिशिएटिव होते हैं वो धरे के धरे रह जाते हैं। इन सभी पे सवाल उठाया जाता है और जो अभी वर्तमान समय में रेलवे पे उठाया जा रहा है। तो ऐसी दुर्घटना होने पर कम से कम मंडल स्तर पे, मतलब कि डिविजनल लेवल पर ही वरिष्ठ रेलवे प्रबंधन की जवाबदेही होनी चाहिए। हर ट्रेन में हर मिनट के संचार को पकड़ने वाली तकनीकी स्थापित करने के अलावा सरकार को यह देखना चाहिए कि रेलवे बोर्ड के जो सदस्य हैं उसको रेलवे प्रणाली के बाहर के पेशेवरों और टेक्नोक्रेटों के समूह से चुना जाए। देर सवेर उसे रेलवे प्रणाली का समग्र सुधार करना ही पड़ सकता है। ठीक है, तो इसी कारण इसे इम्प्रूव करने की बात की जा रही है, खासकर सिग्नल और टेलीकम्युनिकेशन को। और जो भी रिक्रूटमेंट अभी भी बचा हुआ है, जो भी वैकेंट सीट्स है, उस पर जल्द से जल्द रिक्रूटमेंट किया जाए। अब देख लेते हैं अगला आर्टिकल। यहाँ पे कहा जाता है एनएमसी, मतलब कि नेशनल मेडिकल कमीशन। एनएमसी डॉक्टरों के बारे में एकीकृत जानकारी के लिए एक राष्ट्र एक पंजीकरण मंच लॉन्च करेगी। मतलब कि NMC to launch one nation one registration platform for unified info on doctors. Doctors के लिए जानकारी के लिए ये one nation one registration platform launch किया जाएगा। तो यहाँ पे राइटर के द्वारा कहा जाता है एनएमसी चिकित्सा शिक्षा और चिकित्सा पेशेवरों के लिए नियामक संस्था देश भर के डॉक्टरों के लिए नकल और लाल फीताशाही को खत्म करेगा। To eliminate duplication and red tape and allow the public to access information of doctors. और जनता को भारत में कार्यरत किसी भी चिकित्सक पर जानकारी तक पहुंचने की अनुमति देने के लिए एक राष्ट्र एक पंजीकरण मंच लॉन्च करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। तो याद रखिए कौन करेगा, एनएमसी, मतलब कि नेशनल मेडिकल कमीशन। एनएमसी अगले 6 माह में नेशनल मेडिकल रजिस्टर के एक पैच पायलट का अनावरण करेगा, जहां डॉक्टरों को एक विशिष्ट पहचान, ठीक है, एक स्पेसिफिक आईडी दिया जाएगा, एक विशिष्ट पहचान संख्या आवंटित की जाएगी और फिर वे जहां हैं उसके आधार पर किसी भी राज्य में काम करने के लिए अपने लाइसेंस के लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, आगे कहा जाता है चिकित्सा संस्थानों की रेटिंग और शिक्षा गुणवत्ता के आधार पर भी रेटिंग की जाएगी। तो आयोग ने इस साल की शुरुआत में इस कदम की घोषणा करते हुए चिकित्सकों को पंजीकरण और चिकित्सा अभ्यास करने का लाइसेंस नियम 2023 शीर्षक से एक राजपत्र अधिसूचना जारी की गई थी। यह विचार जो है वो NMR मतलब कि नेशनल मेडिकल रजिस्टर पर स्नातक छात्रों को एक आईडी प्रदान करने का है। इस आईडी का उपयोग किसी भी अन्य योग्यता को अद्यतन करने के लिए किया जा सकता है। तो सिस्टम में पंजीकृत लगभग 14 लाख डॉक्टरों का डेटा जो है वो NMR मतलब कि नेशनल मेडिकल रजिस्टर में उपलब्ध कराया जाएगा। तो इस बीच पैनल ने चिकित्सा संस्थानों की रेटिंग के लिए क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर भी किया है, जिससे कि 2024-25 में शैक्षणिक सत्र जो है उसमें सरकारी और निजी ये दोनों है, ठीक है, सरकारी और निजी दोनों मेडिकल कॉलेज को उसके द्वारा प्रदान किए जाने वाले शिक्षा की गुणवत्ता के आधार पर रेटिंग उपलब्ध कराई जाएगी, ठीक है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो आज के the Hindu के न्यूज़पेपर में थे। ज़्यादा लंबा हो गया है वीडियो, लेकिन बहुत ही इफेक्टिव था, ठीक है, तो इसलिए जरूर ध्यान से देखें और जो भी समस्या हो प्लीज़ मुझे कमेंट करके मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.